Hello everyone, welcome back to the channel. मैं YouTuber SUDHA एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, इस समय आप मुझे बड़ा सीरियस देख रहे होंगे, तो एक्चुअली <laughs> मैं हम लोग निकल रहे हैं कहीं के लिए और निकल रहे हैं तो इस समय सारी टेंशन मुझे ही है कि सब चीज़ें करके जाना है, मुझे घर से सारे काम निपटा के जाने हैं। तो इसलिए मैं सोच रही हूँ कि कुछ छूट तो नहीं रहा है, इसलिए मेरे दिमाग में बाकी सब चीज़ें चल रही हैं, साथ में मैंने व्लॉग भी <laughs> स्टार्ट कर दिया है। तो यहाँ पे देखिए हम लोग जा रहे हैं बरम बाबा के दर्शन करने के लिए, जहाँ पे मम्मी पापा ऑलरेडी गए हुए हैं दर्शन करने। तो हम लोग बरम महाराज के यहाँ देखिए पहुँच गए हैं और मम्मी से मिल गए हैं और मम्मी पापा हम मिल गए हैं और मम्मी पापा हमें वहाँ लेके जा रहे हैं जहाँ पे ये लोग न पूरे navratri में नौ दिन रह रहे हैं, जहाँ पे रुके हुए हैं। तो हम लोग बरम बाबा के अब दर्शन करने जा रहे हैं, मंदिर पे पहुँच चुके हैं और आज यहीं से हम लोग आगे निकल लेंगे हमारे नए डेस्टिनेशन के लिए, जहाँ हमारा सामान गया है, जहाँ हम लोग अब रहने वाले हैं, तो वहाँ के लिए शाम तक में निकल जाएँगे। तो फिलहाल चलते हैं बरम बाबा के दर्शन कर लेते हैं और आप लोगों को भी बरम बाबा के दर्शन करा लेते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे कितनी भयंकर भीड़ है और पूरे navratri के टाइम में खास करके यहाँ पे भीड़ लगती है और पूरा मेला लगा हुआ है अच्छा खासा। लास्ट टाइम जब मैंने आप लोगों को यहाँ का ब्लॉग शेयर किया था तो यहाँ एकदम दूर दूर तक कुछ भी नहीं था, पूरा जंगल जंगल ही था। बट इस समय पे पूरा मेला लग जाता है क्योंकि ये navratri का टाइम है, तो यहाँ पे खास पूजा होती है। ये जो बरम बाबा हैं वो प्रेत बाधा भूत प्रेतों की से मुक्ति दिलाने के लिए ज़्यादा जाने जाते हैं। तो यहाँ पे जिन लोगों को लगता है कि ऐसा कुछ है तो वो लोग ज़्यादा बड़ी मात्रा में आते हैं यहाँ पे पूरे navratri में नौ दिन पूजा अर्चना करते हैं और उनको मुक्ति मिल जाती है। तो ये देखिए पूरा मेला मैं आपको दिखा रही हूँ, अच्छा खासा मेला लगा हुआ है। और यहाँ पे देखिए पूरा मेले में हम लोग मेले से गुजर के ही हम लोग मंदिर तक जाएँगे, तो आप लोगों को दिखा रही हूँ। और बरम बाबा का आज श्रृंगार पूजा पूरा आप लोगों के साथ शेयर करने वाली। पिछली बार मैंने कुछ भी नहीं दिखा पाई थी ना, बट इस बार मैं ने कोशिश की है कि थोड़ा बहुत कुछ रिकॉर्ड कर लूँ और आप लोगों को भगवान की श्रृंगार पूजा तो दिखाई दूँ। तो चलिए चलते हैं, आप लोगों को भगवान की श्रृंगार पूजा दिखाएँगे बरम महाराज मोहन बरम की। और चलिए चलते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक लड़की है जिसके अंदर प्रेत आत्मा आई हुई है, जिसके कारण ये इस समय विचलित है। और यहाँ पे देखिए ये जो आप चौरा देख रहे हैं, बड़ा सा ये चबूतरा टाइप का देख रहे हैं, यही है बरम बाबा मोहन बरम का चबूतरा। तो इन्हीं का भी श्रृंगार किया जाएगा, अच्छे से पूजा की जाएगी और सारा चीज़ें जैसे भगवान की पूजा होती है वैसे इनकी पूजा की जाएगी। तो ये बरम देवता हैं और ये सारे आपको रोग दुख और सारी प्रेत बाधाओं आत्माओं इन सबसे मुक्ति दिलाते हैं। तो इसलिए ये यहाँ पे बहुत ही माने जाते हैं। एक हर्षु बरम है और एक मोहन बरम, इन दोनों लोग की बहुत ही ज़्यादा मान्यता होती है। और यहाँ पे देखिए बहुत ही भीड़, बहुत ही आप देख सकते हैं पूरा ये जो इनका आँगन है वो पूरा भरा हुआ है खचाखच भीड़ से। इतने सारे लोग यहाँ पे मतलब पैर रखने की भी जगह नहीं होती। और यहाँ पे देखिए भगवान की आरती हो रही है, श्रृंगार हो चुका है फूलों से पूरा। देखिए चबूतरे को सजा दिया गया है और धोती, वस्त्र, खड़ाऊ पहनने के लिए जनेऊ, ये सारी चीज़ें इनको चढ़ाई जाती हैं। अभी पंडित जी जो है वो यहाँ पे आरती कर रहे हैं बारह महाराज की और सब लोग खड़े होकर आरती गा रहे हैं। तो इस तरीके से इनकी ये श्रृंगार पूजा होती है। इसी तरह शाम को भी श्रृंगार पूजा होती है और दोपहर के टाइम में भी होती है। तो हम लोग दिन के टाइम में पहुँचे थे। तो दोस्तों भाई हम लोग पूजा से वापस आ गए हैं और हम लोग घर से ही पूरी सब्जी मैं ना घर से ही लंच बना के लेके आई थी। तो यहाँ पे हम लोग लंच कर रहे हैं, पापा जी, पांडे जी और ध्रुही सब लोग कर रहे हैं और मम्मी लोग यहाँ पे इस रूम में रुकी। हम लोग चल रहे हैं, शाम का टाइम हो गया पाँच बजे का और हम लोग निकल रहे हैं। आसमान में देख रहे हैं बादल घनघोर घिर आए हैं, मौसम बड़ा ठंडा और सुहावना हो गया है, हवाएं चल रही हैं। अब हमें कोई दिक्कत नहीं होगी आगे, आगे हमारे डेस्टिनेशन तक जाने में। तो हम लोग सोच रहे हैं कि ठंडे ठंडे में हम लोग निकल लेते हैं। तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं हमारे नए घर पे और रात का टाइम है, हम लोग को पहुँचते पहुँचते आठ बज गया है। तो अभी यहाँ पे अंधेरा है और चाबी नहीं है, तो चाबी का वेट कर रहे हैं। अभी मकान मालिक चाबी लेके आने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से थोड़ी देर में। तो चाबी आ जाती है, फिर आपको चलते हैं घर दिखा दिखाएंगे कि हमारा घर कौन सा है और कैसा है। तो वो सब आपको देखने को मिलेगा नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए thank you so much, bye bye.